नमस्कार, ईटीवी भारत में आपका स्वागत है। और खरीफ सीजन बस अब कुछ ही दिनों में शुरू होने को है, क्योंकि कभी भी बरसात हो सकती है और किसान अब रासायनिक खादों के खरीद फरोख्त पर लग चुके हैं और वो अब रासायनिक खाद भी खरीद कर अपने घरों पर ला रहे हैं। तो ऐसे में आजकल बढ़ते बाजार के साथ एक सबसे बड़ी समस्या देखने को मिल रही है कि असली और नकली खाद को कैसे पहचान।
कृषि के क्षेत्र में जैसे जैसे रासायनिक उर्वरकों की मांग बढ़ती जा रही है, उसी तरह निश्चित रूप से उसमें मिलावट की भी संभावनाएँ बढ़ती जा रही हैं। प्रमुख रूप से हमारा किसान urea, डीएपी, super phosphate, potash, zinc sulphate का उपयोग करता है। अब इनकी में मिलावट है कि नहीं, ये नकली हैं या असली हैं, इनकी पहचान के लिए तो पहले तो हम चर्चा करेंगे यूरिया की। यूरिया लगभग लगभग सभी किसान इसको अच्छी तरीके से पहचानते हैं और यूरिया एक सफ़ेद रंग का दानेदार मोती की तरह चमकता हुआ दानेदार पदार्थ है और उसकी यदि जांच करनी है कि उसमें मिलावट है कि नहीं, वो नकली है कि नहीं, तो उसको सर्वप्रथम हम क्या करते हैं कि पहले उसको पानी में घोलते हैं। तो पानी देखते हैं कि वो पानी में अच्छी तरह से घुल जाता है और जब उसके पानी को छूते हैं, हम टच करते हैं, तो उसमें बहुत ठंडक महसूस होती है, बड़ी शीतलता होती है। एक जांच तो ये हो गई। दूसरी जांच क्या करते हैं हम कि गर्म तवे पर हम यूरिया के दानों को बिखेरते हैं तो देखते हैं कि कुछ देर बाद वो दाने पिघलने लगते हैं। यदि तापक्रम तवे का तेज कर दिया जाता है तो उसमें से वो सारा का सारा उड़ जाता है और उसमें कोई अवशेष तवे पे नहीं रह जाते हैं। तो ये यूरिया की प्रमुख जांच है। इसी तरह आजकल बहुतायत में डीएपी का उपयोग बहुत किसान करता है और इसकी ज़्यादा मांग होने के कारण मिलावट की संभावनाएं सबसे ज़्यादा डीएपी में ही है। तो डीएपी की निश्चित रूप से किसान पहले जांच पड़ताल कर ले। डीएपी जो उर्वरक है वो किसान जानते हैं कि काला, बादामी या कुछ भूरा तरह का दानेदार खाद है और इसकी जांच पड़ताल करने के लिए सबसे पहले तो किसान को ये देखना है कि वो जो उर्वरक उसे मिला है वो नाखून से खुरचा नहीं जा सकता। यदि वो असली है तो उसे नाखून से खुरचा नहीं जा सकता। पहली तो जांच यही हो गई तत्कालीन। दूसरी जांच जो सबसे उत्तम जांच कहलाती है, उसके लिए क्या है कि किसान भाई डीएपी के कुछ दाने अपने हाथ में गदेली में रख लें और उसमें चूना मिला करके जिस तरह से तंबाकू रगड़ते हैं ना, उसी तरह से वो तंबाकू के तरीके से रगड़ें तो वो देखेंगे कि उसमें बड़ी तीक्ष्ण गंध आने लगती है। और ये तीक्ष्ण गंध इतनी तेज़ होती है कि उसे बहुत देर तक बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। यदि बहुत तीक्ष्ण गंध है तो निश्चित रूप से वो असली खाद है। तीसरा इसका जांचने का तरीका और भी है। उसमें क्या करते हैं अपन कि गर्म तवे पर डीएपी के दाने बिखेरते हैं, तो जैसे ही तवे पे डीएपी जाता है तो उसमें वो फूलने लगता है डीएपी का दाना। इससे ये सिद्ध हो जाता है कि ये हमारी डीएपी खाद शुद्ध है, इसमें कोई मिलावट नहीं है। अब एक आती है सुपर फास्फेट, जो किसान अधिकांशतः उपयोग करता है। तो सुपर फास्फेट तो किसान जानता है कि वो कुछ भूरे रंग का, काले रंग का दानेदार भी होता है, चूर्ण भी होता है। तो उस चूर्ण को यदि हम गर्म करते हैं तवे पे रख करके तो उसमें दाने उसी की स्थिति में रह जाते हैं, उसमें कोई फूलने की स्थिति नहीं बनती। यदि मिलावट के दाने उसमें मिले हुए हैं डीएपी और एनपीके के, तो उसमें ज़रूर वो फूलने लगते हैं और इससे पता चल जाता है कि सुपर फास्फेट मिलावटी है। अधिकतर सुपर फास्फेट में डीएपी और एनपीके की मिलावट की संभावनाएँ ज़्यादा रहती हैं। चौथी पोटाश है। पोटाश के लिए तो किसान जानता है कि वो सफ़ेद कणदार है और उसमें लाल मिर्ची के रंग की तरह भी रंग रहता है उसका, पोटाश का, और वो भी एक तरह से चूर्ण ही है। यदि उसमें हम उसको नम करते हैं तो वो एक दूसरे से उसके पार्टिकल जो कण हैं वो चिपकते नहीं। दूसरी बात उसमें एक और महत्वपूर्ण है कि यदि हम पोटाश को पानी में घोलें तो उसका जो लाल भाग है वो ऊपर आ जाता है और जो दूसरा सफ़ेद या दूसरा भाग है वो नीचे चला जाता है। तो इससे साफ सिद्ध हो जाता है कि ये उस पोटाश में कोई मिलावट नहीं है। जो धान के खेती करने वाले किसान हैं, अधिकांशतः अच्छा उत्पादन लेने के लिए वो जिंक सल्फेट का उपयोग करते हैं। तो जिंक सल्फेट के उपयोग से उनका उत्पादन तो बढ़ता ही है और ये किसानों के लिए कहा जाता है कि वो तीन वर्ष में एक बार जिंक सल्फेट का उपयोग ज़रूर करें। तो ये उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण खाद हो जाती है। इस उर्वरक की जांच करने के लिए सर्वप्रथम किसानों को चाहिए कि वो उसमें उसको एक तरफ एक बाल्टी में पानी में जिंक सल्फेट को घोल लें और एक तरफ पानी में उसको डीएपी को घोल लें। तो जब हम डीएपी के घोल को जिंक सल्फेट में मिलाते हैं तो उसमें थक्के के आकार बनने लगते हैं।
तो ये समझ में आता है कि इसमें मिलावट नहीं है। यदि और तीसरी जांच करनी है तो उसमें पतला कास्टिक घोल मिलाते हैं। पतला कास्टिक घोल मिलाने से उसमें क्या होता है कि वो मटमैला और जैसे ये माड़ होता है उस तरह का रंग आ जाता है उसमें। तो उसके लिए भी ये देखते हैं कि यदि पतला मिलाते हैं तो यदि इस तरह की स्थिति बनती है तो ठीक है, और यदि ज़्यादा कास्टिक गाढ़ा वो मिला देते हैं घोल तो उसमें भी थक्के बनने लगते हैं। इससे ये साफ सिद्ध हो जाता है कि जिंक सल्फेट असली है, इसमें कोई मिलावट नहीं है।
खाद असली है या नकली, इसकी पहचान इन आसान उपायों को अपनाकर जरूर करें, क्योंकि वक्त बहुत थोड़ा सा लगेगा और इससे पता लग जाएगा कि आप अपने खेतों पर असली खाद डाल रहे हैं या नकली खाद डाल रहे हैं। Shahdol से अखिलेश शुक्ला, ईटीवी भारत, मध्य प्रदेश।